क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक कार को दो लाख अठहत्तर हज़ार रुपये में बेचने पर एक डीलर को पच्चीस परसेंट का लाभ होता है। यदि इस प्रॉफिट को घटाकर अठारह परसेंट कर दिया जाता है तो आपको बताना है कि विक्रय मूल्य यानी कि जो सेलिंग प्राइस है वो कितना होगी। देखिए पच्चीस परसेंट का जो फ्रैक्शन वैल्यू होती है एक बटे में चार, यानी कि हम ये कहें कि अगर चार रुपये उसका कॉस्ट प्राइस है तो उसको बेच कितने में रहा है, एक रुपया लाभ में, यानी कि पाँच रुपये में बेच रहा है, ठीक है। और पाँच की वैल्यू क्वेश्चन में कितनी दे रखी है, दो लाख अठहत्तर हज़ार, दो लाख अठहत्तर हज़ार। अगर चार रुपये उसका सीपी है और पाँच रुपये उसका एसपी है तो यहाँ पर जो प्रॉफिट हो रहा होगा उसको वो कितना हो रहा होगा, चार और चार रुपया कॉस्ट प्राइस है, पाँच रुपये एसपी है, तो प्रॉफिट कितना हो रहा है, एक रुपये का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। अगर पाँच की वैल्यू ये है तो एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पंचा पच्चीस, और ये कितना हो जाएगा आपका दो, पचा पच्चीस, दो पाँच छः के तीस, यानी कि पचपन हज़ार छः सौ। और एक हमारा क्या है, एक प्रॉफिट है, यानी कि प्रॉफिट हमारा कितना आ गया, लाभ कितना आ गया, पचपन हज़ार छः सौ रुपये आ गया, ठीक है। अब पचपन हज़ार छः सौ किसकी वैल्यू है, पच्चीस परसेंट की वैल्यू है। पचपन हज़ार छः सौ किसकी वैल्यू है, पच्चीस परसेंट की वैल्यू है, यानी कि आपसे ये कहें कि पच्चीस परसेंट की जो वैल्यू हमें दे रखी है आई निकल कर कितनी, पचपन हज़ार छः सौ। एक परसेंट की वैल्यू कितनी आ जाएगी, पच्चीस दूनी का पचास, पच्चीस दूनी का पचास ये हो जाएगा, फिर पच्चीस दूनी का पचास, पच्चीस चौका सौ, एक परसेंट की वैल्यू हमारी ये निकल कर आ गई। हमें क्या करना है, लाभ को अठारह परसेंट करना है, यानी कि अठारह परसेंट की वैल्यू निकालनी है। अगर अठारह परसेंट की वैल्यू निकालनी है तो यहाँ से अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ से भी हमें अठारह से मल्टीप्लाई करना होगा। देखो अठारह चौक बहत्तर दो, अठारह दूनी छत्तीस और सात तैंतालीस, अठारह दूनी छत्तीस चार चालीस, अठारह दूनी छत्तीस चार चालीस, यानी कि चालीस हज़ार बत्तीस रुपये आ गया लाभ। अब देखो यहाँ पर क्रय मूल्य इसका कितना हो जाएगा, अगर एक की वैल्यू पचपन हज़ार छः सौ है तो चार की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार, चार की वैल्यू आ जाएगी कितनी, छः चौका चौबीस और पंचों का बीस दो बाईस, पंचों का बीस दो बाईस, बाईस कितनी हो जाएगी ये, दो, दो लाख बाईस हज़ार, ठीक है, दो लाख बाईस हज़ार। और इसको हमें क्या करना है, प्रॉफिट को इसमें ऐड करना है, तो भी तो हमारा क्या निकल के आएगा, विक्रय मूल्य निकल के आएगा, यानी कि सेलिंग प्राइस निकल कर निकल कर आएगा। जो न्यू सेलिंग प्राइस होगा क्या होगा, new selling price cost price plus में प्रॉफिट। और प्रॉफिट हमारा जो नया निकल कर आया कितना है, अठारह परसेंट का, अठारह परसेंट का प्रॉफिट कितना निकल कर आया, चालीस हज़ार बत्तीस। इसको जो ऐड करेंगे कितना हो जाएगा आपका, दो तीन चार, और ये कितना हो जाएगा चार दो छः, और ये कितना हो जाएगा आपका, और तरीके मिस्टेक हो रहा है, ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा कितना आपका दो, और ये दो हो जाएगा चार दो छः, और ये हो जाएगा दो, यानी कि दो लाख बासठ हज़ार चार सौ बत्तीस। तो दो लाख बासठ हज़ार चार सौ बत्तीस जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।